Hello friends, आज तो थंबनेल देख के ही समझ में आ गया होगा कि मैं कौन सी आइसक्रीम की रेसिपी लेके आई हूँ। आज मैं orange biscuit se ice cream बनाने जा रही हूँ, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ में ही बनाना इजी है। और जो इसका फ्लेवर ऑरेंज आता है ना, बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में। और यदि आप एक बार बना लोगे तो आपके बच्चे हर बार इसकी डिमांड करेंगे कि मम्मी वही आइसक्रीम बनाओ। तो फिर चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज मैं तो ये आइसक्रीम बनाने वाली हूँ बाउंस क्रीम बिस्किट से, जो ऑरेंज फ्लेवर की रहती है और दस रुपये में आती है, ढेर सारी रहती है इसके अंदर। यदि आपके यहाँ ये बिस्किट नहीं मिलती है तो कोई और आप ब्रांड की बिस्किट ले सकते हो, ऑरेंज क्रीम वाली या orange biscuit, सिर्फ ऑरेंज फ्लेवर होना चाहिए। हमारे यहाँ तो ये बहुत मिलती है, इसलिए मैं यही ली हूँ। तो देखिए मैं अब निकाल रही हूँ। एक में चार पीस बिस्किट रहता है, चार है कि पाँच है, ये पाँच है, तो बस दस पीस बिस्किट है। तो अब क्या करना है, हमने सारे बिस्किट को रैपर से निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, अब जो अंदर का क्रीम है अब इसे निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। आप चाहें तो साथ में भी पीस सकते हो, लेकिन साथ में पीसने से क्या होता है, अच्छी तरह से पिसाता नहीं है, चिपचिपापन आ जाता है उसमें। और सिर्फ बिस्किट आप पीसोगे ना तो बहुत ही जल्दी पिस जाता है। तो अब सारे बिस्किट का क्रीम इसी तरह से निकाल लेना है। तो हमने सारे बिस्किट का क्रीम अलग कर लिया है निकाल के, अब बिस्किट अलग। तो अब क्या करना है, रफली तोड़ के एक मिक्सी के जार में डाल देना है, पीसना है। जैसे भी आप कुटाई कर दो बिस्किट की, मीन्स पाउडर ही करना है। तो अब ये बिस्किट का पाउडर बन के रेडी हो गया है, पूरी अच्छी तरह से एकदम चिकना पिस गया है। तो अब इसे क्या करेंगे, अब इसी तरह भी छोड़ देंगे। दूसरी तरफ क्या करना है, एक बाउल में एक कप दूध लेंगे। दूध रूम टेम्परेचर का होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए, गर्म भी नहीं। हमने मीडियम कप से एक कप लिया है, जो नॉर्मल हम लोग चाय पीते हैं ना उस कप से नहीं, उसे थोड़ा सा बड़ा कप से। अब इसमें डाल देंगे तीन चम्मच शक्कर, एक चम्मच और डाल देती हूँ, चार चम्मच हो गया, क्योंकि हो सकता है क्योंकि आइसक्रीम जमने के बाद ना मीठा कम हो जाता है। तो अब इस दूध में डालेंगे थोड़ा सा टेक्सचर मलाईदार आए उसके लिए ताज़ी फ्रेश मलाई डालेंगे। करीबन है ये दो चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, यदि है तो डालें, नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हो। मलाई डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे कि थोड़ा सा दूध गाढ़ा हो जाए, शक्कर भी मिक्स हो जाएगा और मलाई भी। अब इसमें क्या करना है, जो हमने बिस्किट का पाउडर रेडी कर रखा है ना, उस बिस्किट के पाउडर को डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। लगातार दो मिनट तक मिक्स करना है कि बिस्किट अच्छी तरह से दूध के अंदर मिक्स हो जाए। अब मिक्स करते हुए मेरे को दो मिनट हो गया है, मलाई भी अच्छी तरह से मिक्स हो गया, बिस्किट भी और चीनी भी। अब इसमें जो बिस्किट का क्रीम निकला है ना, अब इस तरह से रफली तोड़ के डाल देंगे, डाल के मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, हल्का सा मुंह में आएगा ना तो बहुत ही अच्छा लगेगा, इसलिए बस इसे हो गया अब ये।
अभी आइसक्रीम का बेस बन के रेडी हो गया है तो चलते हैं फिर अब इसे जमाएंगे। एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि चीनी ठीक है कि नहीं। एकदम परफेक्ट है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है क्योंकि हल्का इसमें फ्लेवर ऑरेंज का आ रहा है। तो आज हम इस आइसक्रीम को जमाएंगे डिस्पोजल में। उसके लिए क्या करना है, पेपर कप लेना है चार पीस। यदि आपके पास पेपर कप नहीं है तो छोटे-छोटे साइज़ वाली गिलासी होती है ना जिसमें हम लोग चाय पीते हैं, वो भी ले सकते हो या फिर मोल्ड ले सकते हो, जो है आपके पास वो ले लें। अब क्या करना है, एक एक कप में आइसक्रीम बेस को इस तरह से डाल देना है। तो सभी में इसी तरह से डाल देंगे। अब फ्रेंड्स सारी कप में हमने फिल कर दिया है आइसक्रीम बेस को, ऊपर तक नहीं किया है, थोड़ा-थोड़ा खाली ही रखा है। अब क्या करेंगे, एक एक पीस को इस तरह से फॉयल पेपर से कवर कर देंगे। फॉयल पेपर से कवर करने से क्या होता है, आइस स्टिक जब डालेंगे बहुत ही अच्छी तरह से सेट होगा। तो अच्छी तरह से हमने सभी कप को कवर कर दिया है। अब क्या करेंगे, इस तरह नाइफ लेंगे, नाइफ से इस तरह से होल कर देंगे आइस स्टिक डालने के लिए। अब सभी में हमने आइस स्टिक डाल दिया है। अब इसे ओवरनाइट या फिर सात से आठ घंटे के लिए फ्रीजर में सेट होने के लिए छोड़ देना है। सात से आठ घंटा हो गया, हमने फ्रीजर से इसे निकाल लिया है। तो चलते हैं फिर अब इसे डिमोल्ड करेंगे। अब इसे डिमोल्ड करने का एकदम इजी तरीका है, क्योंकि ये पेपर कप है तो पेपर कप को बस इस तरह से हाथ से फाड़ेंगे और निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छी तरह से आइसक्रीम सेट हुआ है, आप देख सकते हैं कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और एकदम टेक्सचर भी बहुत ज़ोरदार दिख रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आज की ये ऑरेंज आइसक्रीम अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।